सीरेल ये रिष्टा क्या कहलाता है में आने वाला है इंट्रेस्टिंग मोड जहां फाइनली सीरत पहली बार सालों बाद देखेगी रनवीर को और वो भी अस्पताल में तो क्या अब सीरत अस्पताल में रनवीर से मिलेगी जी हाँ सीरेल ये रिष्टा क्या कहलाता है में नारा की मौद के बाद से ही फैन्स हुए थे शौग लेकिन कार्तिक की लाइफ में सीरत की इंट्री से सीरेल की कहानी में आया नया ट्रेस्ट एक तरप जहां फैंस कार्तिक और नारा को नहीं भूल पाए हैं और वो सीरेल में नारा को वापस लाने की कर रहे हैं लगादार डिमान्द वहीं फैंस को कार्तिक और सीरत की जोड़ी भी खूब रास आने लगी है और उन्होंने इनका निकनेम भी रख दिया है और वो है कासिर और फाइनली सीरियल में दोनों की हो गई हैं इंगेजमेंट भी जिससे पूरा गोईं का परिवार है बेहत खुश वहीं दूसी तरब कहानी में आने वाला है हाई पॉइंट ड्रामा जहां कार्तिक और सीरत के इस सगाई से हर कोई है खुश वहीं दूसी तरब सीरत की कार्तिक के साथ सगाई को देखकर रनवीर की जिन्दगी में आया है भैंकर तूफान जी हाँ पहले तो रनवीर सीरत को देखता है कार्तिक के साथ सगाई करते हुए जिसे देखकर वो हो जाता है शौक वहीं दूसी तरब रनवीर का हो जाएगा एक्सिजेंट और वो पहुच जाएगा हॉस्पिटल वेल इसके बाद भी सीरियल की कहानी में आने वाला है जब अदस्ट विस्ट जब रनवीर के एक्सिजेंट के बारे में कार्तिक को पता चलेगा और कार्तिक सीरत के साथ अस्पिताल पहुचेगा रनवीर को देखने के लिए जी हाँ इसे के साथ सीरियल की कहानी माने वाला है हाई पॉइंट ड्रामा जहां एक दर रनवीर है अस्पिताल में तो भही दूसी तरब रनवीर को इस तरह देखकर सीरत है दुविधा में कि वो रनवीर से मिले या नहीं इसे बीच रनवीर की बहन भी अस्पिताल जाएगी वेल अब देखना दिल्चस होगा कि क्या रनवीर को देखकर पिघल जाएगा सीरत का दिल या फिर खुद कातिक करेगा पहल सीरत और रनवीर को मिलाने के लिए झाल झाल झाल